Hello friends, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं राम की शक्ति पूजा कविता का भावार्थ लिखें। इस क्वेश्चन का आंसर किस तरीके से आपको अपने बोर्ड परीक्षा में लिखना है, इसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। और ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से भी एग्जामिनर पूछ सकता है, राम की शक्ति पूजा कविता का मूल संवेदना लिखें या मूल भाव लिखें। ठीक है फ्रेंड, तो तीनों के तीनों प्रश्न सेम ही हैं एंड इसका आंसर भी सेम ही बनेगा। और ये प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में ट्वेंटी मार्क्स का पूछा जाता है, इसलिए ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा 2019 में भी पूछा जा चुका है, तो एग्जामिनर एक क्वेश्चन को बार बार रिपीट करता है, इसलिए ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि इसका आंसर आपको कैसे लिखना है। तो सबसे पहले आपको सात से आठ लाइन का भूमिका के तौर पे लिख देना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम लिखेंगे राम की शक्ति पूजा पौराणिक आख्यान यानी कि कथा और कहानी के ढांचे पर रची गई महाकाव्यात्मक औदात्य से परिपूर्ण लंबी कविता है। चूँकि कविता प्रतीकात्मक ढांचे में रची गई है, इसीलिए इसकी व्याख्या पूर्ण वस्तुनिष्ठता के साथ करना संभव नहीं है। विभिन्न समीक्षकों ने अपने अपने ढंग से इसकी समीक्षा की है। ध्यातव्य है कि किसी कविता में कई अर्थों की युगपत् उपस्थिति उसकी कमजोरी नहीं वरन उसकी संभावनाशीलता का परिणाम है। इसलिए इसकी मूल संवेदना का निर्धारण करने से पूर्व यह देखना प्रासंगिक होगा कि कौन-कौन सी संवेदनाएं इसके भीतर उभरती है। तो फ्रेंड्स, वन बाय वन हम देखेंगे कि कौन-कौन सी इस कविता की मूल संवेदना हो सकती है। तो आपको पैराग्राफ चेंज कर लेना है एंड दो शब्दों का स्थान छोड़ते हुए लिखना है। शक्ति की मौलिक कल्पना इस कविता की एक प्रमुख संकल्पना है, क्योंकि शक्ति तत्व की केंद्रीयता इसके नामकरण से ही स्पष्ट है। कविता का आरंभ इस बिंदु पर होता है कि नायक नैतिक होते हुए भी शक्तिहीन है, जबकि खलनायक अनैतिक होते हुए भी शक्ति संपन्न है। यानी कि जो रावण होता है वो क्या होता है, शक्ति संपन्न, जो कि खलनायक है और अनैतिक होते हुए, जबकि राम शक्तिहीन होते हैं जो कि नायक होते हैं। ठीक है, यहाँ पे लिखा गया है कविता रवि हुआ अस्त अर्थात शक्ति के अभाव के प्रतीकात्मक संकेत से शुरू होती है। शक्तिहीनता का संकट इतना अधिक है कि राम के मन में अमानिशा जैसी निराशा फैली है, यानी कि अमावस्या जैसी निराशा फैली है राम के मन में। विजय किस प्रकार प्राप्त होगी?
ऐसी दिशा का ज्ञान खो गया है, चिंता का सागर गरज रहा है, किंतु समाधान नहीं मिल पा रहा है। राम को पराजय के संशय से हिलाकर रख दिया है। उसके बाद एक पंक्ति आपको लिख देना है, स्थिर राघवेंद्र को हिला रहा फिर फिर संशय, रह रह उठता जग जीवन में रावण जय भय। उसके बाद पैराग्राफ को चेंज करना है एंड आपको लिखना है, इस विकट काल में राम के मन में सीता की स्मृति आती है और उनका पराजय भाव समाप्त हो जाता है। कविता का टर्निंग पॉइंट वहाँ शुरू होता है जब राम इस बात की घोषणा करते हैं कि शक्ति स्वयं रावण के पक्ष में है। उसके बाद फिर से आपको एक पंक्ति लिख देना है, बोले रघुमणि मित्रवर विजय होगी न समर, उतरी पा महाशक्ति रावण से आमंत्रण। एंड उसके बाद फिर आपको पैराग्राफ चेंज करना है, दो शब्दों का स्थान छोड़ना है एंड लिखना है, यहीं से कविता की दिशा बदलती है। जामवान जो कि बहुत ही बुद्धिमान होते हैं, वो विश्वस्त कंठ से राम को भी शक्ति धारण करने की सलाह देते हैं। उनका दावा है कि यदि अशुद्ध रावण उन्हें त्रस्त कर सका है तो शक्ति की उपलब्धि के बाद राम तो उसे ध्वस्त कर देंगे। रावण अशुद्ध होकर भी यदि कर सका त्रस्त तो निश्चय तुम हो सिद्ध करोगे उसे ध्वस्त, शक्ति की करो मौलिक कल्पना करो पूजन। ये जामवंत जी कहते हैं श्री राम से। उसके बाद फिर से आपको पैराग्राफ चेंज करना है एंड दो शब्दों का स्थान छोड़ना है। ये मैं बार बार इसलिए बोल रही हूँ फ्रेंड्स क्योंकि क्योंकि दो शब्दों का स्थान छोड़ने से अलग से ही आपको पता चलता है कि यहाँ पे पैराग्राफ चेंज किया गया है, ठीक है। तो आपको लिखना है, इस तरह से राम उपासना करते हैं और शक्ति द्वारा एक कमल चुरा लिए जाने पर राम अपने नेत्र अर्पित करने के लिए तैयार हो जाते हैं। जब 108 पुष्प हनुमान जी लेकर आते हैं ना, और एक पुष्प जो कि लास्ट में बचा होता है 107 भगवान श्री राम चढ़ा देते हैं, तो लास्ट वाला माता जो शक्ति होती है वो श्री राम की परीक्षा के लिए क्या करती है कि मतलब चुरा लेती है। तो श्री राम अपना नेत्र ही दान करने के लिए, मतलब नेत्र ही चढ़ाने के लिए तत्पर हो जाते हैं। तो उसी क्षण देवी का त्वरित आगमन होता है, देवी तुरंत ही वहाँ पे आ जाती है और वे राम को विजय का आशीर्वाद देती है। यह इस कविता का केंद्रीय तत्व हो सकता है। अब देखते हैं दूसरा केंद्रीय तत्व क्या हो सकता है इस कविता का। ये छायावादी कवि थे, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला द्वारा लिखा हुआ है ये राम की शक्ति पूजा। तो हो सकता है कवि अपने आत्मसंघर्ष पे इस कविता को लिखे हों, तो इसलिए इसका एक और तत्व हम देखेंगे जो कि इसका केंद्रीय तत्व है। तो आपको पैराग्राफ चेंज करना है एंड लिखना है।
निराला का आत्मसंघर्ष भी इस कविता में पूरी तरह से अभिव्यक्त हुआ है। कविता की शुरुआत जिस सूर्यास्त से हुई है वह एक स्तर पर निराला के जीवन की ही निराशा है। यह वही निराशा है जो सरोज स्मृति के अंतिम हिस्से में दिखाई देती है। दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। जीवन संघर्षों से जैसा शरीर सरोज स्मृति में निराला का था, वैसा ram ki sakti puja में राम का है। संघर्ष से त्रस्त राम और निराला एक जैसे हैं। उसके बाद फिर से आपको पैराग्राफ चेंज करके लिखना है। ram ki sakti puja की मुख्य समस्या यह है कि अन्याय जिधर है उधर शक्ति, शक्ति का अन्यायी रावण के पक्ष में होना समस्या है। निराला के व्यक्तिगत परिवेश में भी शक्ति अन्याय के पक्ष में है। यह अन्याय मुख्यतः आर्थिक क्षेत्र में है। यही निराला के जीवन का मूलभूत संघर्ष है। उसके बाद हम नेक्स्ट पैराग्राफ में लिखेंगे, सरोज स्मृति में निराला जीवन संघर्षों को जीत नहीं पाए थे, इसीलिए उनमें पहली बार निराशा निराशा व हताशा का स्वर दिखाई देता है। ram ki sakti puja में निराला राम बनकर पुनः विजय हुए हैं और इस रूप में यह कविता राम की विजय यात्रा के साथ साथ निराला की विजय यात्रा भी है। निम्न पंक्तियों में निराला मानो स्वयं को ही प्रेरणा देते हैं। आराधन का दृढ़ आराधन से दो उत्तर, तुम वरो विजय संयत प्राणों से प्राणों पर। उसके बाद आपको पैराग्राफ चेंज करना है एंड लिखना है एक अन्य पक्ष के विषय में। एक अन्य पक्ष जो ram ki sakti puja में उभरता है वह है सीता की मुक्ति अथवा नारी मुक्ति। सीता की मुक्ति के माध्यम से निराला नारी मुक्ति का आवाहन करते हैं। सरोज स्मृति में जहाँ वे पुत्री की मुक्ति करते हैं, वहीं ram ki sakti puja में नारी मुक्ति चेतना का सर्वोच्च चरण है। उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ, जब राम परेशान होते हैं तो उन्हें सीता का स्मृति ने संतोष और आशा की किरण दिखाई देती है। नैनों का नैनों से प्रिय गोपन संभाषण, पलकों का नव पलकों पर प्रथमोत्थान पतन। उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ में हम लिखेंगे, आत्म अधिकार की अवस्था में राम स्पष्ट करते हैं कि उनका समस्त प्रयोजन और लक्ष्य सीता मुक्ति ही है। राम के मुख से भी यही निकलता है कि जानकी हाय उद्धार प्रिया का हो न सका।
सीता मिलन की स्मृति इतनी स्फूर्तिदायक है कि घोर निराशा में डूबे राम कुछ क्षणों के लिए निरा, निराशा छोड़कर विश्व विजय भावना से पूर्ण हो जाते हैं। किंतु वही जब सानु सभा में राम का पराजय भाव उभरता है तो विभीषण पुनः उन्हें सीता की याद दिलाकर युद्ध के लिए तैयार करते हैं। सीता की मुक्ति की छटपटाहट इतनी तीव्र है कि राम का एक और मन उठ खड़ा है जो न थकने को तैयार है, न झुकने को और न हारने को। उसके बाद इससे संबंधित एक दोहा, वह एक और मन रहा राम का जो न थका, जो नहीं जानता दैन्य नहीं जानता विनय। इस प्रकार स्पष्ट है कि कविता की संरचना में सीता केंद्र में वह हर मोड़ पर उपस्थित है। नारी मुक्ति का भाव निराला का अस्थायी भाव बन जाता है। तो फ्रेंड्स, दो पैराग्राफ और देखने के बाद हम निष्कर्ष देखेंगे, ठीक है। तो आपको नेक्स्ट पैराग्राफ में लिखना है, Ram ki sakti Puja प्रकारांतर से सत्य असत्य, धर्म अधर्म के शाश्वत संघर्ष का भाव भी प्रमुख है। Ram ki sakti Puja में राम और रावण का संघर्ष दो व्यक्तियों का संघर्ष न होकर रामत्व और रावणत्व का संघर्ष नजर आता है। यहाँ रामत्व का अभिप्राय उन गुणों की समष्टि से है जो हर युग में धर्म और सत्य के पक्ष में खड़े होते हैं, जबकि रावणत्व उन अवगुणों का समुच्चय है जो हर देश काल में असत्य और अधर्म के साथ दिखाई पड़ता है। उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ आपको लिखना है, वस्तुतः राम की पीड़ा यह है कि वे धर्म के पक्ष में होकर भी शक्ति से वंचित है, जबकि रावण अधर्म और असत्य के पक्ष में होकर भी शक्ति को साधने में सफल हुआ है। कविता की पंक्ति इसका संकेत देती है कि अन्याय जिधर है उधर शक्ति। धर्म और अधर्म का यह संघर्ष संघर्ष 1936 ईस्वी के भारत में भी उतनी ही भीषणता से विद्यमान था जितना कि राम रावण की पौराणिक कथा में। इस दौर में साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद अधर्म के प्रतीक थे, जबकि भारत राष्ट्र द्वारा अपने स्वाधीनता की मांग धर्म की प्रतीक और अंत में भारत ने साम्राज्यवाद के विरुद्ध संघर्ष किया और अपनी अस्मिता और स्वतंत्रता की तलाश की। तो फ्रेंड्स, उसके बाद आपको पैराग्राफ चेंज करना है एंड निष्कर्ष का हेडिंग डालना है एंड लिखना है।
इसके बाद भी यह भी नहीं भूलना चाहिए कि राम की शक्ति पूजा संश्लिष्ट संवेदना की कविता है, जिसकी वस्तु संरचना एक साथ कई संदर्भों को समेटती है। कविता में किसी एक को केंद्रीय संवेदना मानना संभव नहीं है, क्योंकि यह कविता शक्ति की मौलिक कल्पना, पौराणिक राम के मानवीय रूपांतरण, निराला के आत्मसंघर्ष, सीता मुक्ति, सत असत और धर्म अधर्म के संघर्ष तथा राष्ट्रीय आंदोलन को समांतर रूप से एक साथ धारण करती है। इस प्रकार राम की शक्ति पूजा अपनी अर्थ संरचना में बहुसूत्रीय और बहुआयामी है। फिर भी शक्ति की मौलिक कल्पना काफ़ी हद तक इसके संवेदनाओं में प्रमुखता लिए हुए हैं। तो मूल संवेदना क्या होता है? मूल संवेदना किसी भी जो रचना होती है उसका कथ्य पक्ष होता है, यानी कि उसमें कौन सी बात कही गई है वो होता है मूल संवेदना। तो ये हमने देखा मूल संवेदना वाले प्रश्न को किस तरीके से आपको अपने बोर्ड परीक्षा में लिखना है, ठीक है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, इसलिए आप अच्छे तरीके से इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में बहुत बार आ चुका है और इस बार भी मे भी हो सकता है कि आ जाए। तो आई होप आप लोग को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें एंड चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching this video.